जितिया पावन बड़ भारी, धिया पुता के ठोक सितौला, अपने खैलो भर थारी। इस कहावत का मतलब है कि जब जितिया पर बहुत ही कठिन माना गया है और जब जितिया का सरगही होता है तो अपने बच्चे को ठोक करके सुला दिया जाता है और माताएं जो होती हैं वो भर थाली खाती हैं। लेकिन ये सब मजाक की बातें हैं, कहने की बातें हैं, ऐसा कुछ भी नहीं है। आप सभी लोगों को मेरा प्रणाम। मैं Lovelykittu_thakur फिर से स्वागत करती हूँ आप लोगों का अपने चैनल में। इस क्लिप के माध्यम से आप लोगों को समझ में आ गया होगा कि मैं इसी मज़ेदार अंदाज में आप लोगों के साथ जितिया के बारे में सब कुछ शेयर करूँगी। तो इस बार जितिया 5, 6, 7 को है। 5 अक्टूबर 2023 को जितिया का नहा खाए है, 6 को जितिया का उपवास है और 7 अक्टूबर को पारन है। 7 अक्टूबर को 10:30 बजे के बाद पारन है और इस साल सरगही भी है। बेटा शाश्वत, देखुन तो पापा जी ललखुन है झिगनी के पत्ता, तेल, खरी, केला के पत्ता, चूड़ा, दही कहल ये लावे लगी, दही के पैकेट, चीनी, मिठाई।
पूछता हूँ मम्मा अभी। पापा जी बोल रहे लाए हैं और पूजा रूम में रख दिए हैं।
ठीक है बेटा, तो बोलिए पापा जी को मैं नहाने जा रही हूँ, मुझे तेल, खरी और झिगनी का पत्ता ला करके देंगे।
अब क्या करोगे मम्मा उसका?
बेटा नहाने वक्त जितवाहन भगवान को, चील को, सियारन को और जो पितराइन होती हैं उनको चढ़ाया जाता है तेल खड़ी झिगनी के पत्ता पे।
अच्छा, नहा लिए मम्मा?
हाँ बेटा नहा लिए। आज जितिया का नहा खाए है ना, नहा लिए और तेल खड़ी जितवाहन भगवान को चढ़ा लिए। जो गांव में रहते हैं वो तो नदी किनारे जाते हैं, लेकिन यहाँ तो हम लोग बाहर में हैं, तो इसलिए बाथरूम में ही पहले खुद 2 जग पानी डाल ली, फिर जितवाहन भगवान को झिगनी के पत्ता पे तेल खड़ी चढ़ाई, फिर चील को, फिर सियारन को झिगनी के पत्ता पे अलग अलग चढ़ाई, फिर जो पितराइन होती हैं उनको झिगनी के पत्ता पे चढ़ाया जाता है तेल खरी, और फिर स्नान करके फिर खुद खड़ी लगा करके फिर उसके बाद लोग शैम्पू से स्नान कर लेते हैं और फिर आ गई मैं नहा करके। और अब फिर यहाँ पे चूड़ा दही चढ़ाऊंगी। तुम बैठो, देखो क्या क्या होता है। सुनाई छी सब चूड़ा दही केला के पत्ता चीनी सब लेकर के आओ, चढ़ावे के छे। आ 3 टुकड़ा पत्ता के ले ले आए। तो एक कॉर्नर पर यहाँ पर जितवाहन भगवान को केला के पत्ता पे चढ़ाऊंगी, चूड़ा दही चीनी सब कुछ। और हाँ, जितवाहन भगवान वाला जो होगा उसमें तुलसी दल पड़ेगा, तुलसी का पत्ता डालेंगे क्योंकि वो गोसाई हैं, भगवान हैं। और दूसरे कॉर्नर पर एक पत्ता पर चील को और दूसरी जगह सियारन को, और दूसरे पत, तीसरा जो पत्ता होगा उस पर पितराइन सबको चढ़ेगा। जितने भी आपके पितराइन हो, जिनको आपको चढ़ाना है चढ़ा दीजिए। और जो भगवान होंगे, जितवाहन भगवान हैं, उनको धूप अगरबत्ती सबको दिखा दीजिए। सब भगवान ही हैं हम लोगों के। सब में सिंदूर बहुत जगह लगाते हैं, सिंदूर लगा दीजिए, रोड़ी लगाते हैं वो लगा दीजिए, जहाँ जो होता है वो कर लीजिए। उसके बाद अपना भोग को उतार लीजिए और जो जितवाहन भगवान का भोग है उस भोग को अपने संतान को खिला दीजिए। और जो चील का होता है चढ़ा हुआ वो घर के छत पे रख दीजिए, और जो सियारन का होता है वो रख देना चाहिए गार्डन में, और जो पितराइन का होता है उनको भी सेफ जगह पे, अच्छे जगह पे रख दीजिए, कहीं पैर नहीं लगना चाहिए। और उसके बाद नहा खाए का व्रत है तो इसमें कुछ भी वर्जित नहीं होता है। इसका सबसे महत्वपूर्ण है माछ मड़ुआ लोग कहते हैं। माछ मड़ुआ मतलब मड़ुआ की रोटी, मतलब रागी जिसे कहा जाता है, रागी का आटा का रोटी। मछली, मछली मिथिलांचल में खास करके जो नॉन वेजिटेरियन है वो खाते ही खाते हैं। उसके बाद झिंगनी की सब्जी, नोनी का साग, ये तो नियम है ही। तो मैं मछली नहीं लेकिन मरुआ की रोटी, झिंगनी की सब्जी और नोनी का साग खाऊंगी। और उसके बाद दिन भर जो चीज़ खाना पीना है वो खा पी सकते हैं, कुछ भी वर्जित नहीं है। लेकिन हाँ, मेरा जहाँ तक कि रहता है मैं कम तेल मसाला खाना चाहती हूँ, क्योंकि प्यास नहीं तो व्रत में ज़्यादा लगता है। साढ़े तीन बज गया, उठिए ना, साढ़े तीन बज गया। अब बउआ को भी उठा दीजिए। तो मैं नहा लेती हूँ जा कर के, और आप बउआ को उठा दीजिए, पहले मैं नहा लेती हूँ और आप सरगही का सब कुछ तैयार कर दीजिएगा, क्योंकि जैसे नहा खाए में कल चढ़ाई थी वैसे ही सब कुछ आज चढ़ाऊँगी, उसके बाद ही मैं सरगही करूँगी। और बउआ भी ब्रश करके कुछ खा लेगा, क्योंकि सरगही का बच्चों को भी खिलाया जाता है प्रसाद जो जीमूतवाहन भगवान पे चढ़ता है। तो मैं नहा करके आती हूँ, आप जल्दी से सब कुछ तैयार कर दीजिए। मैं नहा के आ गई हूँ और आज छः तारीख है, उपवास का दिन है और पहले सरगही है आज। तो आज सरगही है तो पहले जो जो सरगही में ये लेकर के आए हैं मेरे लिए, तो पहले भगवान को चढ़ाऊंगी। तो जैसे नहा खाए के दिन चढ़ाई थी, और जो जितवाहन भगवान का है तो वो बच्चे को खिला दूंगी। और उसके बाद जो फिर से सरगही करूँगी। और बेटा ब्रश करके आ गए आप?
हाँ मम्मा, मैं ब्रश कर लिया और नहा भी लिया।
जानते हो गांव घर में लोग जी सरगही खाने के लिए बच्चे लोग सुबह सुबह, इस मौसम में तो ठंड भी थोड़ी सी आ जाती थी, तो नहा करके और खाने के लिए माँ के साथ तैयार रहते थे। ठीक है, तो आपको भी मेरे साथ सरगही करना होगा। और पापा जी कितना कुछ लेकर के आए हैं, देखो सरगही में सेब है, केला है, खीरा है, रसगुल्ला है, नारियल पानी है, ठीक है, ग्लूकॉन-डी बना के रख दिए हैं। वाह, ऐसे ये थोड़ा सा काम में आलसी है मेरे पति देव जी, लेकिन इन सब चीज़ में जब मेरी फास्टिंग होती है तो काम करने में बड़ा मज़ा आता है इनको। लेकिन आज तो मैं उठने वाली हूँ नहीं, मैं ये सरगही करने के बाद जा कर के लेट जाऊँगी, क्योंकि इस फास्टिंग में ऐसा होता है कि न बाल झाड़ना होता है, ना कुछ खोटना होता है, न तोड़ना होता है, न कुछ काटना होता है, चलना नहीं होता है, क्योंकि आपके पैर के नीचे से कुछ चींटी कीड़े मकोड़े दबना नहीं चाहिए। तो अपना पापा बेटा समझे क्या खाएंगे, रेस्टोरेंट से मंगवाएं या खुद बनाएं। तो मैं पूरे दिन आराम करने वाली हूँ और आप लोग से भी बोलूँगी आज रेस्ट कीजिए आप लोग, और उसके बाद दिन में फिर पूजा करने के लिए नहाऊंगी और पूजा करूँगी। शाम के चार बज चुके हैं और मैं अब जा रही हूँ स्नान करने, क्योंकि ब्रश तो इसमें करना नहीं होता है, क्योंकि वो मैं सरगही के बाद ही कर ली थी, क्योंकि दांत में कुछ भी फंसा हुआ नहीं होना चाहिए। इसलिए जब भी सरगही करें उसके बाद ही दातून ब्रश जो भी आप करते हो वो कर लें। और जिनको भी दर्द का प्रॉब्लम रहता है वो दर्द की दवा ले ले, जो भी वो लेते हों, क्योंकि मुझे, मैं भी एक ले लेती हूँ। और उसके बाद नहा करके आ करके अब मैं कथा करने वाली हूँ। बेटा शाश्वत, पापा जी को बोलो मुझे बेलपत्र और थाली ला करके देंगे।
जी मम्मा, अभी बोलता हूँ मम्मा। वैसे मम्मा आप इसका करोगे क्या?
बेटा अभी जब मैं नहाने जाऊंगी तो नहा करके और भगवान को विराजमान होने कर के लिए बोलूँगी, बोलूँगी कि हे जितवाहन गोसाई, हे जितवाहन भगवान, आज उपवास का दिन है, आज व्रत का दिन है, मैं व्रत की हुई हूँ जितिया का, आप इस पर विराजिए। और जितवाहन भगवान को बोलूँगी, चील को बोलूँगी, सियारन को बोलूँगी और जितनी पितराइन हैं सबको बोलूँगी बेलपत्र पर विराजने के लिए। और बोलूँगी आज जितिया का उपवास का दिन है, इस पर विराजिए और अपने पुत्र के लिए यानी कि आपके लिए लंबी आयु का, दीर्घायु का वरदान मांगूंगी, क्योंकि ये अपने बच्चों के लिए, अपने संतान के लिए दीर्घायु का होने का व्रत रखा जाता है और उनके यश कीर्ति के लिए ये व्रत रखा जाता है। तो इसीलिए ये बेलपत्र उपवास के दिन चढ़ाया जाता है।
मैं अब स्नान करके आ गई हूँ और अब मैं कथा कहूँगी। जिनके यहाँ जिस तरह से पूजा होता है वो जितिया का पूजा उस तरह से करें। बहुत के यहाँ पुआ है, ठेकुआ है, पुरुकिया है, सब बना करके चढ़ाया जाता है। फल फूल इत्यादि मिठाई चढ़ाए जाते हैं। जितिया को बनवा करके लाल धागे में उसकी पूजा करके तब पहने जाते हैं। मेरे यहाँ मैं ऐसे ही जितिया की पूजा करके पहन लेती हूँ और कथा करती हूँ। तो और चील सियारों की कथा है तो इसके बारे में तो सब लोग जानते हैं जो चील सियारन की कथा में क्या महत्व है उसका। लेकिन जितवाहन भगवान के बारे में शायद ही रेयर कोई जानता होगा कि उनकी उत्पत्ति कैसे हुई, वो किनके पुत्र थे और उनकी पूजा कब से शुरू हुई। तो ये मैं कथा आप लोगों के साथ शेयर करूंगी और उसका वीडियो मैं बहुत जल्दी डालूंगी। तो प्लीज़ आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि वो आप लोग ज़रूर देखिएगा। और आगे मैं एक और बात आप लोगों से शेयर करना चाहूँगी कि अगर किसी परिस्थिति के कारण आप लोग अशुद्ध हैं और पूजा नहीं कर पा रहे हैं तो आप लोग उपवास रखिए, लेकिन आप अपने सास हो, जेठानी हो, देवरानी हो, उन लोगों से आप ये सब पूजा की जो भी है विधि है वो करवा सकते हैं, प्रसाद चढ़वा सकते हैं। और अगर ये लोग भी नहीं हैं, आप कहीं बाहर रह रहे हो, न्यूक्लियर फैमिली में हो, तो आप अपने बच्चे से ना करवाएं, क्योंकि उनके लिए ये व्रत किया जाता है, तो उनसे ना करवाएं, अपने पति से आप चढ़वा सकते हैं। सात तारीख है और सुबह साढ़े दस से ज़्यादा हो चुके हैं और मैं नहा करके आ चुकी हूँ और मेरे पति देव जी सब कुछ ला चुके हैं। केला का पत्ता, अकुरी जिसको कि केराव भी कहते हैं, खीरा, तुलसी पत्ता, धूप, अगरबत्ती सब कुछ इकट्ठा रख चुके हैं और मैं सब कुछ चढ़ाऊँगी। और आप लोग की तरफ जो कुछ भी चढ़ता होगा आप उसको चढ़ा लें। और फिर जैसे जैसे नहा खाए के दिन चढ़ाई थी, उपवास के दिन चढ़ाई थी, सब वैसे ही चढ़ाऊँगी। और जितवाहन भगवान वाला बच्चों को दूंगी और जितने संतान होते हैं उतना अकुरी घोट लूँगी पानी से और व्रत तोड़ूंगी। और मेरे पतिदेव जी सुबह से ही उठ कर के किचन में लगे हुए हैं और बेटा भी उनका हेल्प किया है और बहुत अच्छे अच्छे पकवान बनाए हैं, तो खाऊंगी। लेकिन उनका सख्त हिदायत रहता है जो जब भी व्रत करो कोई, और वो भी निर्जला और इतना लंबा फास्ट, तो धीरे धीरे रुक रुक के आराम आराम से <laughs> व्रत कब में खाते रहो, एक बार में भरपेट नहीं खाना चाहिए। तो उनका कहना भी सही है। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।